गुड इवनिंग मैं Class-12 की प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे जो हम लोग की ग्रामर की Revision Series चल रही है उसकी 12वीं क्लास पे चलेंगे। और इस 12वीं क्लास में आज हम लोग 30 महत्वपूर्ण Synonyms को कवर करेंगे। और आज की इस एक क्लास से आपकी बोर्ड परीक्षा में 2 नंबर पक्के हो जाएँगे। और 2 नंबर कैसे पक्के होंगे यहाँ पर आप लोग सिलेबस देख लीजिए। तो ये आपका ग्रामर का सिलेबस है और इस ग्रामर के सिलेबस में देखिए चौथा पॉइंट दिए हुए हैं, 10 questions based on narration, synthesis, transformation, syntax, idioms and phrases, phrasal verbs, synonyms, antonyms, one word substitution, homophones. Means आपकी बोर्ड परीक्षा में इन 10 टॉपिक के आधार पर 10 प्रश्न पूछे जाएँगे और प्रत्येक प्रश्न 2 नंबर का होगा। तो भैया आपका Synonyms भी कितने नंबर का होगा? 2 नंबर का होगा। इसीलिए हमने कहा कि आज की इस एक क्लास से आपकी बोर्ड परीक्षा में 2 नंबर पक्के हो जाएँगे। और अभी तक ग्रामर की 11 Revision Series की क्लास हो चुकी है, ये आपकी 12वीं क्लास है। और इसके साथ साथ आपके लिटरेचर की सभी Revision Series की क्लासेस कंप्लीट हो चुकी हैं। तो यदि इनमें से आपका कुछ भी छूटा हो तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाइए। चैनल की प्लेलिस्ट में जाएँगे तो वहां पर आपको Revision Series Class-12 2023 करके प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जिसमें अब तक जितनी भी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लासेस एक शेड्यूल वाइज लगी हुई हैं। तो जहां से भी आपका छूटा हो आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। और ये class free plus paid batch दोनों बच्चों के लिए कंबाइंड क्लास है और पेड क्लास के बच्चे ध्यान देंगे, इसका पीडीएफ आपको क्लास के तुरंत बाद पेड क्लास के ग्रुप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो इसलिए पेड क्लास के बच्चे पीडीएफ के लिए बिल्कुल परेशान नहीं होंगे। और इसके अलावा प्यारे आपकी ग्रामर की क्लासेस इन तीनों चैनल पर चल रही हैं। मिस Diamond Academic Classes जो मेन चैनल है जिस पे इस समय क्लास हो रही है, तो इस पे भी आपकी क्लासेस हो रही हैं। और diamondacademicclasses 2.0 पर भी ग्रामर की Revision Series की क्लास हो रही है और सुबह से 2-3 क्लास इस चैनल पर हो चुकी है। और surajyadavjaunpur वाले चैनल पर भी आपकी ग्रामर की Revision Series की क्लास हो रही है, कुछ क्लासेस हुई हैं, तो इसलिए आप इन तीनों चैनलों से जुड़ जाएँगे। और टेलीग्राम का पब्लिक ग्रुप है Diamond Academic Classes करके, आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो वहां पर आपको पब्लिक ग्रुप मिल जाएगा, तो आप वहां से जुड़ जाएँगे। वहां पर आपको सारी क्लासेस का लिंक प्रोवाइड कर दिया जाता है। तो जल्दी से अब हम लोग आज की इस क्लास से कनेक्ट होते हैं। तो क्लास पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और Class-12 की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें जो भी बच्चे इस बार की बोर्ड परीक्षा देने वाले हैं। तो भैया यहां पर देखिए हमने लिखे हुए हैं 30 महत्वपूर्ण Synonyms। तो यहां पर आपका पहला जो है Synonyms है the synonym of cruel is. तो प्यारे इस चीज को दिमाग में फिक्स कर लीजिए कि आपके बोर्ड परीक्षा में जो वोकैब वाला पोर्शन है वह एमसीक्यूज के रूप में आएगा, मींस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में पूछा जाएगा। और पिछले वर्ष में मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के रूप में पूछा भी गया था। और पिछले वर्ष में जितने भी जो है पेपर के सेट हुए थे और उसमें जितने भी आपके सिनोनिम आए हुए थे, हमने सभी सिनोनिम को लिए हुए हैं, क्योंकि नए पैटर्न पे नए पैटर्न के आधार पर पिछले वर्ष की ही बोर्ड परीक्षा हुई है, तो इसलिए जो है प्यारे बच्चे हमने पिछले वर्ष के सभी सेट के सभी जो है Synonyms को लिए हुए हैं। अब यहां पर देखिए आपका पहला प्रश्न कुछ इस तरह से है, the synonym of cruel is, cruel का सिनोनिम है और ये प्रश्न यूपी बोर्ड 2022 की आरईई सेट में पूछा गया प्रश्न है। तो भैया Synonyms क्या होता है? समानार्थी शब्द। क्रूएल मीन्स होता है जो है हिंसक, मीन्स जो निर्दयी हो वही क्रूएल होता है। तो अब निर्दयी को क्या बोलते हैं? पहला दिए हुए ऑप्शन मर्सीलेस, मतलब जिसमें दया नहीं हो वही आपका क्रूएल होता है, वही निर्दयी होता है। तो बताइए क्रूएल का आपका सिनोनिम क्या हो जाएगा? समानार्थी शब्द क्या हो जाएगा? मर्सीलेस हो जाएगा ना, मीन्स जिसमें दया ना नहीं हो वही क्रूएल होता है, वही जो है निर्दयी होता है। तो भैया आपका जो है इस पहले का पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी जो तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, बी वाला ऑप्शन काइंड होता है, बिल्कुल नहीं, काइंड मीन्स दयालु बिल्कुल नहीं होगा, ब्रेव मीन्स बहादुर बिल्कुल नहीं होगा, डी पिटीफुल मीन्स दयालु बिल्कुल नहीं होगा। तो आपका जो है क्रूवेल का सिनोनिम क्या हो जाएगा? मर्सीलेस हो जाएगा। तो पहले का पहला सही हो जाएगा। तो आप देखिए कितना इजी सा आपके बोर्ड परीक्षा में 2022 की बोर्ड परीक्षा में पूछा गया था। इसी तरह से बच्चे इस बार की भी बोर्ड परीक्षा में इजी सा पूछा जाएगा। अब यहां पर देखिए दूसरा आपका सिनोनिम है, the synonym of acute, acute, acute is, acute का एक्यूट, इसे एक्यूट भी पढ़ेंगे, एक्यूट का सिनोनिम है। तो भैया एक्यूट का सिनोनिम क्या है? और ये प्रश्न यूपी बोर्ड 2022 के ईएच सेट में पूछा गया प्रश्न है। एक्यूट मींस होता है दृढ़ होता है या तीक्ष्ण होता है। एक्यूट मींस क्या होता है? दृढ़ या तीक्ष्ण होता है। तो अब इसमें तीन जो चार इसमें जो दिए हुए हैं, इसमें किन किन चार में से जो है, किन चार का अर्थ जो है, किन चार में से एक का अर्थ जो है दृढ़ या तीक्ष्ण होता है। पहला नाइस मींस अच्छा बिल्कुल नहीं, ये जो है एक्सीडेंट मींस घटना दुर्घटना ये भी नहीं होगा। सेवर, सेवर मींस होता है दृढ़ या तीक्ष्ण होता है। तो भैया एक्यूट का क्या हो जाएगा आपका सिनोनिम? सेवर हो जाएगा। सेवर मींस भी होता है दृढ़ या तीक्ष्ण होता है। तो आपका जो है दूसरे का सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी डी वाला ऑप्शन है क्यूरियस, क्यूरियस मींस उत्सुक होना, ये भी नहीं होगा। तो आपका दूसरे का सी वाला ऑप्शन सही हो गया। सी वाले पे हम लोग क्या कर देंगे? टिक कर देंगे। तो भैया यूपी बोर्ड 2022 के ईएच सेट का प्रश्न था। आगे बढ़ते हैं तीसरे प्रश्न पर। यहां पर देखिए आपके सामने तीसरा प्रश्न है, the synonym of despise is, despise का सिनोनिम है। डिस्पाइज मींस होता है नफरत, घृणा। डिस्पाइज मींस होता है नफरत, घृणा। इस नफरत या घृणा का समानार्थी शब्द आपको लिखना है और ये प्रश्न यूपी बोर्ड 2022 के ईएफ सेट में कुछ इसी तरह से पूछा गया था। तो भैया जो है डिस्पाइज मींस नफरत होना, घृणा होना मींस हेट हो जाएगा। नफरत घृणा मींस हेट हो जाएगा। अब देखिए हेट किस ऑप्शन में दिए हैं, पहला लव, लव मींस प्रेम बिल्कुल नहीं। दूसरा ही ऑप्शन देखिए हेट दिए हुए मींस नफरत दिए हुए हैं, तो आपका तीसरे का दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी तीसरा ऑप्शन रिस्पेक्ट सम्मान दिए बिल्कुल नहीं। डी वाला ऑप्शन सेलेक्ट मींस चुनना, ये भी नहीं होगा, तो आपका तीसरे का दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो तीसरे के दूसरे पर हम लोग क्या कर देंगे, टिक कर देंगे। आगे बढ़ते हैं प्यारे चौथे प्रश्न की तरफ। एक बार सभी प्यारे वीडियो को लाइक कर दें, जितने बच्चे इस समय लाइव जुड़े हुए हैं जल्दी से सभी प्यारे वीडियो को लाइक करेंगे और Class-12 की हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे। और Revision Series की जितनी भी क्लासेस दी गई हैं कोई भी क्लास छूटनी नहीं चाहिए, आप सभी क्लासेस को कवर कर लेंगे, ये आपकी जिम्मेदारी है, क्योंकि भैया Revision Series की सारी क्लासेस इंपॉर्टेंट क्लासेस हैं। अब यहां पर देखिए चौथा प्रश्न आपका है, the synonym of laudable is. Laudable का सिनोनिम क्या है? तो भैया ए यूपी बोर्ड 2022 की ई सेट में पूछा गया प्रश्न है। लॉडेबल मींस होता है ट्रस्टवर्दी, मींस प्रशंसनीय, मींस सराहनीय जिसे कहते हैं, प्रशंसनीय या सराहनीय। लॉडेबल मींस होता है प्रशंसनीय या सराहनीय, मींस जो है जिसकी सराहना की जा सके उसे बोलते हैं लॉडेबल बोलते हैं, ठीक है। लॉडेबल का आपको हिंदी बता दिए। अब इसमें खोजिए चारों ऑप्शन में किसका अर्थ प्रशंसनीय या सराहनीय है। पहला ऑप्शन दिए हुए प्रेजवर्दी, तो भैया आपका पहला ही मिल गया। प्रेजवर्दी मीन्स होता है सराहनीय या प्रशंसनीय, प्रेजवर्दी जिसकी प्रशंसा की जा सके वही होता है प्रेजवर्दी, प्रेजवर्दी होता है। तो आपका जो है पहला ही ऑप्शन सही हो गया। लॉडेबल भी वही हमने मीनिंग बताया और प्रेजवर्दी का भी वही मीनिंग होता है, तो इसलिए चौथे का पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी अन्य तीन ऑप्शन क्या है? एबल मीन्स योग्य बिल्कुल नहीं होगा, डिसेबल मीन्स अयोग्य बिल्कुल नहीं होगा, लिएबल मीन्स हो जाएगा जिस पे भरोसा किया जा सके भी नहीं होगा। तो भैया आपका क्या हो जाएगा? प्रेजवर्दी हो जाएगा। मीन्स चौथे का पहला सही हो जाएगा, चौथे के पहले पर हम लोग टिक कर देंगे। बढ़ते हैं पांचवें प्रश्न, प्रश्न की तरफ, देखते हैं पांचवा प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए आपकी बोर्ड परीक्षा में कुछ पांचवा प्रश्न इस तरह से पूछा गया था, the synonym of frank is. Frank का सिनोनिम है, तो भैया फ्रैंक का सिनोनिम, फ्रैंक मीन्स होता है स्पष्टवादी, जो खुल करके अपने विचार को रख देते हैं, that person is called frank person. तो भैया फ्रैंक मीन्स होता है स्पष्टवादी या मुंहफट जिसे बोलते हैं, मतलब जो आपके मुंहवा पे बोल देता है, अच्छा खराब जो नहीं बोलना होता है कुल बोल देता है मुंह पे, उसे बोलते हैं फ्रैंक बोलते हैं। तो भैया ए जो है यूपी बोर्ड 2022 के इजी सेट में पूछा गया प्रश्न है। तो देखिए इसमें जो है कौन सा ऑप्शन सही होगा। पहला फुलिश मींस मूर्ख बिल्कुल नहीं होगा, वाइड स्पोकन मींस चौड़ा खुल करके बोलना जो है वाइड स्पोकन हो सकता है लेकिन यहां पर ए नहीं होगा, ठीक है। सेमलेस मींस जो है एकदम जो है जिसके अंदर शर्म हया ही ना हो। चौथा ऑप्शन कैंडिड दिए हुए हैं, कैंडिड का सीधे सटीक अर्थ होता है स्ट्रेट फॉरवर्ड मींस जो है मुंह फट होता है, मींस सीधे जो है मुंह पे बोलने वाला कैंडिड होता है, ठीक है। तो आपका फ्रैंक का क्या हो जाएगा? कैंडिड हो जाएगा। अगर कैंडिड नहीं दिया होता है अच्छे तब वाइड स्पोकन बोलते, ठीक है, तब वाइड स्पोकन बोल सकते थे, लेकिन सीधे सटीक कैंडिड दिया हुआ है तो हम जो है वाइड स्पोकन नहीं बोलेंगे, हम जो है पांचवे के डी वाले ऑप्शन पर टिक करेंगे और पांचवे का डी कहता है candid means straight forward means मुंहफट मींस सीधे सटीक स्पष्टवादी जिसे कहते हैं, स्पष्टवादी मींस मुंह पे बोलने वाला। तो भैया पांचवे का कौन सा सही हो गया? डी वाला ऑप्शन सही हो गया। तो पांचवे के डी पर हम लोग क्या कर देंगे? टिक कर देंगे। बढ़ते हैं छठे प्रश्न की तरफ, देखते हैं छठा प्रश्न क्या है। तो यहां पर देखिए आपके सामने छठा प्रश्न है, the synonym of bane is. Bane का सिनोनिम क्या है? तो भैया बेन मींस होता है अभिशाप, जो है बेन मींस क्या होता है? अभिशाप होता है। बून बेन आपने पढ़ा है ना, बून और बेन, तो भैया बेन मींस क्या होता है? अभिशाप होता है। तो अब इसमें खोजिए जो है किसका मीनिंग अभिशाप होता है, मींस कर्स होता है। तो भैया पहला बैनिश मींस देश निकाला, बिल्कुल नहीं। बैनर मींस जो है बैनर तो आप जानते हो, ये भी नहीं होगा। कर्स, कर्स मींस श्राप दे देना, मींस अभिशाप। तो भैया एक कर्स वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो छठे का कौन सा सही हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो छठे के सी पर हम लोग धनाधन क्या कर देंगे, टिक कर देंगे। और ये प्रश्न यूपी बोर्ड 2022 के ईजे सेट में पूछा गया प्रश्न था। तो भैया छह सेट पिछले वर्ष में बने हुए थे, हमने सभी छह सेट के हमने Synonyms को आपको करा दिए और कुछ इसी तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछे गए आपके Synonyms थे। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं सातवें सिनोनिम की तरफ, देखते हैं सातवां सिनोनिम क्या है। यहां पर देखिए सातवां सिनोनिम है the synonym of cease is. Cease का सिनोनिम है, सीज मींस होता है स्टॉप कर देना, रुक जाना। ठीक है, सीज मींस होता है स्टॉप करना, रुक जाना। तो अब देखिए स्टॉप करना, रुक जाना किसका जो है इसमें मीनिंग होगा। बिगिन मीन शुरू करना, बिल्कुल नहीं। दूसरा ऑप्शन देखिए स्टॉप दिए हुए हैं, स्टॉप मींस रुक जाना, तो आपका क्या हो जाएगा, सातवीं का बी वाला ही सही हो जाएगा। तो सातवीं के बी पर हम लोग क्या कर देंगे, टिक कर देंगे। आठवें प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं आठवां प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए आपके सामने आठवां प्रश्न है the synonym of abandon is. Abandon का सिनोनिम है, तो भैया एबंडन मीन्स होता है छोड़ देना, मीन्स फारसिक कर देना, किसी को जो है पूरी तरह से छोड़ देना, दैट इज परित्याग कर देना, जिसे हिंदी में बोलते हैं परित्याग कर देना, दैट इज कॉल्ड एबंडन। और परित्याग को ही फारसिक बोलते हैं। तो देखिए आपका पहला ही ऑप्शन फारसिक दिए हुए हैं, फारसिक मीन्स होता है छोड़ देना, परित्याग कर देना, तो आपका आठवें का पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी बी वाला कीप दिए हुए हैं, रखने रखे रहना बिल्कुल नहीं। चेरिश मीन्स जो आनंद उठाना बिल्कुल नहीं। इनलार्ज, इनलार्ज, हाँ इनलार्ज दिए हुए हैं, इनलार्ज का आपका होता है विस्तार करना, ये भी नहीं होगा। तो आपका कौन सा सही हो जाएगा, फारसिक हो जाएगा। आठवीं का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, तो आठवीं के पहले पर हम लोग टिक कर देंगे। बढ़ते हैं नौवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं नौवां प्रश्न क्या है। तो यहां पर देखिए आपके सामने नौवां प्रश्न है the synonym of rescue is. Rescue का सिनोनिम क्या है? रेस्क्यू मीन्स होता है बचाना। कहते हैं ना कि रेस्क्यू ऑपरेशन, जब बाढ़ हो आ जाती है तो कहते हैं रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, मींस बचाने वाला ऑपरेशन चल रहा है। तो भैया रेस्क्यू का सिनोनिम क्या हो जाएगा, सेव हो जाएगा। सेव मींस क्या होता है, बचाना। तो देखिए इसमें कौन से ऑप्शन में सेव दिए हुए हैं, पहला ऑप्शन सेव आपका पहला ही ऑप्शन दे दिए हुए हैं, तो इसलिए नवे का पहला ही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बाकी डिस्क्लोज दिए हैं ये भी नहीं होगा, कमांड ये भी नहीं होगा, इसने छीनना ये भी नहीं होगा, तो आपका नवे का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो नवे के पहले पर हम लोग धनाधन टिक कर देंगे। बढ़ते हैं दसवें प्रश्न की तरफ, देखते हैं दसवां प्रश्न क्या है। यहां पर देखिए आपके सामने दसवां प्रश्न है the synonym of the battle is. Battle का सिनोनिम है, तो भैया होता है बैटल मीन्स होता है युद्ध होता है, तो युद्ध का सिनोनिम क्या हो जाएगा, चेक जो है चेक हो जाएगा, क्विबल हो जाएगा, पीस हो जाएगा, फाइट हो जाएगा। फाइट मीन्स क्या होता है, लड़ाई होता है, तो युद्ध भी तो लड़ाई ही है। तो भैया फाइट का, बैटल का जो है सिनोनिम क्या हो जाएगा, फाइट हो जाएगा। ठीक है, बाकी जो है चेक भी नहीं होगा, क्यूएबल भी नहीं होगा, क्यूएबल मीन्स होता है बहस करना, ये भी नहीं होगा, पीस मीन्स शांति, ये भी नहीं होगा। तो आपका जो है दसवें का डी वाला ऑप्शन सही हो गया, तो दसवें के डी पर हमने टिक कर दिए हुए हैं। तो प्यारे आपको दस प्रश्न जो है एमसीक्यूज टाइप में करा दिए हुए हैं। अगले 20 प्रश्न आपको वैसे लिख करके बता दे रहे हैं, यहाँ पर देखिए, ठीक है। अगले 20 प्रश्न आपको जो है इस तरह से एक दो Synonyms हमने लिए हुए हैं, क्योंकि आपकी बोर्ड परीक्षा में इस तरह से आपको नहीं लिखना होगा, आपको इसी तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप पूछा जाएगा, आपको टिक लगाना होगा। लेकिन हमने जो है थोड़ा सा आसानी के लिए हमने इस तरह से ले लिए हुए हैं ताकि थोड़ा सा जल्दी हो जाए। इस तरह से भी आपको दिमाग में रटवा देंगे, बिल्कुल परेशान ना होइए। ग्यारहवां प्रश्न आपके सामने है एडमिट। एडमिट मीन्स होता है स्वीकार करना। एडमिट मीन्स क्या होता है? स्वीकार करना। जैसे हॉस्पिटल वाले को जब आज, जब आप हॉस्पिटल में किसी को भर्ती करते हैं तो कहते हैं कि हमने एडमिट करा दिया, मतलब जो है हमने हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया, मीन्स हॉस्पिटल में हमने स्वीकार करवा दिया। एडमिट मीन्स क्या होता है? स्वीकार करना, मीन्स हॉस्पिटल वाले स्वीकार कर लिए पेशेंट को, तो भैया एडमिट मीन्स होता है स्वीकार करना। तो स्वीकार करने का जो है और Synonyms क्या होता है? एक्नॉलेज होता है। एक्नॉलेज मीन्स भी होता है स्वीकार करना, और कन्फेस, कन्फेस मीन्स भी होता है स्वीकार करना। जैसे चर्च में जाकर के जो है लोग अपनी गलतियों को कन्फेस करते हैं, मीन्स स्वीकार करते हैं। तो आपका एडमिट का क्या हो जाएगा? एक्नॉलेज और कन्फेस हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बारहवें प्रश्न की तरफ, और सभी प्यारे वीडियो को एक बार जल्दी से लाइक कर दें। जितने बच्चे इसमें लाइव जुड़े हुए हैं जल्दी से सभी प्यारे वीडियो को लाइक कर दें। और आज आपकी Revision Series की सारी क्लासेस कंप्लीट करनी है, मींस ग्रामर की Revision Series की सारी क्लासेस कंप्लीट करनी है। कल से आपके मैराथन क्लासेस जो है स्टार्ट हो जाएंगे, तो इसलिए सभी बच्चों को आप जोड़ लेना। अब देखिए आपका अगला है ब्रेव। ब्रेव मीन्स होता है बहादुर। बहादुर का क्या हो जाएगा? करेजियस मीन्स साहसी हो जाएगा। तो भैया ब्रेव का करेजियस हो गया, साहसी हो गया। अगला कंटेंटमेंट। कंटेंटमेंट मीन्स होता है संतुष्टि होता है, तो संतुष्टि के क्या हो जाएगा? सेटिस्फैक्शन हो जाएगा। सेटिस्फैक्शन मीन्स भी होता है संतुष्टि होता है ना, तो आपका कंटेंटमेंट का क्या हो गया? सेटिस्फैक्शन हो गया। आगे देखिए आपका चौदहवां है डेड। डेड मीन्स हो जाएगा मर जाना। मर जाना भैया क्या हो जाएगा? लाइफलेस डिसीज्ड हो जाएगा। लाइफलेस मीन्स हो जाएगा निर्जीव, और डिसीज मीन्स हो जाएगा खत्म हो जाना, बर्बाद हो जाना, मीन्स मर जाना। तो आपका क्या हो जाएगा? डेड का लाइफलेस और डिसीज्ड इसके Synonyms हो जाएंगे। मीन्स अगर आपकी बोर्ड परीक्षा में डेड का जो है ऑप्शन में लाइफलेस या डिसीज्ड दिया गया हो तो आपका यही सही होगा। अगले देखिए डिलाइट। डिलाइट मीन्स होता है आनंदित होना, प्रसन्नचित होना। डिलाइट वही होता है खुशी होना। तो भैया डिलाइट का क्या हो जाएगा? प्लेजर हो जाएगा। प्लेजर मीन्स होता है आनंद होता है, इंजॉयमेंट हो जाएगा। इंजॉयमेंट भी होता है, आनंद होता है। तो आपका डिलाइट का क्या हो गया? प्लेजर और इंजॉयमेंट हो गया। अगर आपकी बोर्ड परीक्षा में इंजॉयमेंट दे दिया जाए और इसका जो है डिलाइट दिया जाए ऑप्शन में, तो आपका इंजॉयमेंट का क्या होगा? डिलाइट तब हो जाएगा। तो ये आपको एक दूसरे के रिवर्स कर लेना। आगे देखिए, आगे डिजास्टर। डिजास्टर मीन्स होता है विपत्ति। डिजास्टर मीन्स होता है विपत्ति, आपदा, डिजास्टर होता है। तो कॉमेटी इसका हो जाएगा, कॉमेटी मीन्स भी होता है विपत्ति होती है, और मिसफॉर्चून मीन्स दुर्भाग्य, वही विपत्ति मीन्स दुर्भाग्य मीन्स विपत्ति। तो आपका डिजास्टर का क्या हो जाएगा? कॉमेटी और मिसफॉर्चून।
हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला है डिस्प्ले। डिस्प्ले मीन्स होता है दिखाना, डिस्प्ले मीन्स होता है दिखाना, तो क्या हो जाएगा? डिस्क्लोज। डिस्क्लोज मीन्स होता है वही खोलना या दिखाना। अगला हो जाएगा सो, सो मीन्स भी होता है आपका दिखाना, तो आपका डिस्प्ले का क्या हो गया? डिस्क्लोज और सो हो गया। आगे बढ़ते हैं, अठारहवें पे बढ़ते हैं। देखिए आपका अठारहवां है डिजोलेट। डिजोलेट मीन्स होता है बैरन और लोनली होता है। डिजोलेट मीन्स होता है एकांत में होना, पूरी तरह से एकांत। डिजोलेट मीन्स सुनसान, एकांत, वही डिजोलेट होता है। और बैरन मीन्स भी होता है बंजर हो जाना, पूरी तरह से बिखर जाना। लोनली मीन्स एकांत होता है, ठीक है। तो आपका डिजोलेट का क्या हो गया? बैरन और लोनली हो गया। आगे देखिए उन्नीसवां प्रश्न है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। उन्नीसवां है एरर। एरर मीन्स होता है गलती, गलती मीन्स हो जाएगा मिस्टेक, कहते हैं ना एरर हो गया हमसे, मीन्स गलती हो गया। जैसे जो है कई बार आप एरर कर देते हो तो मीन्स गलती, गलती मीन्स हो जाएगा मिस्टेक। अगर आपकी बोर्ड परीक्षा के ऑप्शन में जो है एरर दिया गया है और उस ऑप्शन में मिस्टेक दिए हैं तो आपका मिस्टेक सही हो जाएगा, तो एरर का क्या हो जाएगा? मिस्टेक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बीसवें प्रश्न की तरफ देखते हैं। बीसवां प्रश्न क्या है? यहां पर देखिए आपके सामने बीसवां प्रश्न है इम्पटी। इम्पटी मीन्स होता है खाली होना, और इसका क्या हो जाएगा? वैकेंट हो जाएगा। और जितनी करा रहे हैं प्यारे, ये जो हमने लिखे हुए ना, ये किसी न किसी वर्ड, किसी न किसी वर्ष की बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं। सभी हमने जो है इंपॉर्टेंट यहां पर लिए हुए हैं जो बोर्ड परीक्षा में पूछे गए हैं। ऐसे कोई भी यहां पर वर्ड हमने नहीं लिए हुए हैं जो बोर्ड परीक्षा में ना पूछे गए हों। कोई 2012 में, 13 में, इस तरह से कई वर्षों में कहीं पूछा गया है। तो इस तरह से हमने इंपॉर्टेंट सभी यहां पर लिए हुए हैं। तो आपका इम्पटी, इम्पटी मीन्स क्या हो जाएगा? वैकेंट मीन्स खाली हो जाएगा। तो इम्पटी का Synonyms क्या हो जाएगा? वैकेंट हो जाएगा। अगला है किसवा फेम। फेम मीन्स होता है प्रसिद्धि। प्रसिद्धि का सिनोनिम क्या हो जाएगा? रेपुटेशन, एमिनेंस हो जाएगा। रेपुटेशन मीन्स हो जाएगा प्रसिद्धि और एमिनेंस मीन्स होता है प्रसिद्धि। तो आपका फेम का रेपुटेशन और एमिनेंस हो जाएगा। अगला है फेटल। फेटल मीन्स होता है घातक। फेटल मीन्स होता है घातक, तो घातक का क्या हो जाएगा? डेडली और मर्टल हो जाएगा। घातक का क्या हो जाएगा? डेडली और मर्टल हो जाएगा। तो जो है आपका फेटल मीन्स घातक का, डेडली और मर्टल इसका Synonyms हो गया। अगला हम्बल। हम्बल मीन्स होता है विनम्र होना, नम्र होना या विनम्र होना, तो इसका जो है सिनोनिम क्या हो जाएगा? मीक। मीक मीन्स भी होता है विनम्र होना, या फिर मीक मीन्स डरपोक भी होता है, ठीक है। मीक मीन्स विनम्र भी होना होता है, डर, डरपोक भी होता है। और सबमिसिव, सबमिसिव भी वही होता है कि विनम्र होना, एकदम नम्र होना, ठीक है। तो आपका हम्बल का क्या हो गया? मीक और सबमिसिव हो गया। अगला आपका है नेफेरियस। नेफेरियस मीन्स तो मीन्स होता है कुख्यात, जो अपनी गलत कामों के लिए जाना जाए वही होता है नेफेरियस होता है, जघन्य जिसे कहते हैं, नेफेरियस होता है। तो नेफेरियस मीन्स हो जाएगा सेमफुल, मीन्स एकदम जो है जिसमें शर्म महसूस हो, और विकेड मीन्स दुष्ट हो जाएगा। तो भैया नेफेरियस का क्या होगा? सेमफुल और विकेड हो जाएगा। आगे देखिए अगला है पच्चीसवां है प्रोफिशिएंट। प्रोफिशिएंट मीन्स होता है दक्ष होना, मीन्स प्रवीण होना। प्रोफिशिएंट होता है तो इफिशिएंट हो जाएगा, इफिशिएंट का भी मीनिंग वही होता है।
अगला है रिलायबल। रिलायबल मीन्स होता है विश्वसनीय, जिस पे विश्वास किया जा सके। तो भैया रिलायबल, रिलायबल का क्या हो जाएगा? ट्रस्टवर्दी हो जाएगा, वही विश्वसनीय हो जाएगा। डिपेंडेबल, जिस पे जो है डिपेंड होया जा सकता है, मीन्स विश्वास किया जा सकता है। तो आपका रिलायबल का क्या हो गया? ट्रस्टवर्दी और डिपेंडेबल हो गया। अगला आपके सामने स्ट्रगल। स्ट्रगल मीन्स होता है संघर्ष। संघर्ष का क्या हो जाएगा? एफर्ट। एफर्ट मीन्स होता है प्रयास करना, और फाइट, फाइट मीन्स होता है लड़ना। तो आपका जो है स्ट्रगल का क्या हो जाएगा? एफर्ट और फाइट हो जाएगा। अगला है ट्रायम्फ। ट्रायम्फ मीन्स होता है जीत, जो है विजय, आपका ट्रायम्फ होता है। तो इसका जो है सिनोनिम क्या होगा? विक्ट्री हो जाएगा। तो आपका ट्रायम्फ का सिनोनिम विक्ट्री हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं उनतीसवें की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं उनतीसवां क्या है। तो यहां पर देखिए आपके सामने उनतीसवां है सफिशियंट। सफिशियंट मीन्स होता है योग्य, तो इसका क्या हो जाएगा? इनफ हो जाएगा। इनफ मीन्स भी वही होता है, योग्य या पर्याप्त होता है, तो सफिशियंट का इनफ हो जाएगा। अगला लास्ट है टेडियस। टेडियस मीन्स होता है उबाऊ, जो आपको उ-, एकदम उबा दे, जैसे कुछ क्लास या एकदम बोरिंग जैसी क्लास होती है वो आपको उबा देती है भैया, तो टेडियस वही होती है क्लास, ठीक है। तो टेडियस का जो है हो जाएगा बोरिंग या डल हो जाएगा। बोरिंग मीन्स होता है भी उबाना और डल मीन्स होता है नीरस हो जाना, तो ये हो जाएगा टेडियस का बोरिंग और डल हो जाएगा। तो भैया आपको 30 हमने Synonyms करा दिए, सभी तीसों इंपॉर्टेंट Synonyms हैं, तो इसलिए आप सभी को जो है अच्छे से तैयार कर ले जाएंगे इन, इन तीसों को। और अगर और अधिक Synonyms आपको चाहिए तो हमने क्लास दिए हुए हैं, जो ग्रामर की क्लासेस हुई हुई उसमें लगभग 250-300 Synonyms आपको कराए हुए हैं, तो आप वहां से पूरी Synonyms देख सकते हैं अगर आपको पूरे Synonyms की क्लास चाहिए। तो भैया आज की क्लास होगी और आपको टारगेट भूलना नहीं है, इस वर्ष हमें इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स लाने हैं और Revision Series की जितनी भी क्लासेस चली हुई हैं सारी क्लास आप अटेंड कर ले जाओगे, चाहे वो फर्स्ट पेपर की क्लासेस हो चाहे ग्रामर की क्लासेस हो। और जो है फर्स्ट पेपर की क्लासेस तो इसी मेन चैनल पर ही आपको दी गई हैं, लेकिन ग्रामर की क्लासेस आपको तीनों चैनल पे दी गई हैं। Diamond Academic Classes main channel पर भी दी, दी गई हैं, Diamond Academic Classes 2.0 पर भी 5-6 क्लासेस हुई हैं ग्रामर की Revision Series की, और surajyadavjaunpur वाले चैनल पर भी आपकी ग्रामर की Revision Series की क्लासेस हुई हैं। तो इसलिए आप इन तीनों चैनल से जुड़ जाइएगा और जहां पर जो भी ग्रामर की Revision Series की क्लास हुई है आप सभी क्लासेस को कवर कर ले जाएंगे। कोई भी क्लास Revision Series की छूटनी नहीं चाहिए, इस चीज को दिमाग में सेट कर लीजिए। और टेलीग्राम का पब्लिक ग्रुप है Diamond Academic Classes, Telegram पे जाकर के सर्च करिए Diamond Academic Classes, आपको पब्लिक ग्रुप मिल जाएगा, आप वहां से जुड़ जाइएगा। तो वहां पर सभी क्लासेस का लिंक आपको प्रोवाइड कर दिया जाता है और किया भी गया है। तो भैया आज की एक क्लास हो गई, अगली क्लास कुछ ही देर में जो है देखते हैं इसी चैनल पे होगी या फिर अगले चैनल पे होगी। अगले चैनल पे होगी तो surajyadavjaunpur वाले चैनल पे होगी, नहीं तो जो है देखते हैं टाइमिंग जैसे होगा, ठीक है, आपको बता दिया जाएगा। तो इसलिए तभी कहते हैं ना अपने इन तीनों चैनल से जुड़े रहिए, क्योंकि अगली क्लास किस पे होगी अभी थोड़ा सा डाउट है, उम्मीद है किसी चैनल पे होगी, नहीं तो surajyadavjaunpur वाले चैनल पे क्लास होगी, क्योंकि आज Diamond Academic Classes 2.0 पर 2-3 क्लासेस हो गई हैं तो उस पर क्लासेस नहीं दे सकते हैं। बाकी Diamond Academic Classes पे इस चैनल पे भी 2 क्लासेस हो गई हैं, ठीक है। तो अगली चैनल, अगला चैनल है surajyadavjaunpur वाले चैनल पे, तो इस पे भी जो है अगली क्लास हो सकता है इस पे हो या फिर इसी चैनल पे होगी, जैसे जिस पे भी होगी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा।
नहीं तो जो है आपको टेलीग्राम के पब्लिक ग्रुप में लिंक मिल जाएगा और पेड क्लास के बच्चों को तो लिंक प्रोवाइड ही कर दिया जाता है। तो भैया आज की ये क्लास हो गई, अब क्लास की ही समाप्ति करते हैं। जो बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और Class-12 के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर दें। तो भैया ये आपकी जिम्मेदारी है। और जो है कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ अब क्लास की समाप्ति करते हैं। सक्सेस की सबसे खास बात है कि वह मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। तो भैया एक हफ्ता दिन रात करके मेहनत कर लीजिए ताकि आप बोर्ड परीक्षा के टॉपर बने और इंग्लिश में 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स आसानी से आ, आ, जो है आ सके। तो यही सभी बच्चों से उम्मीद करते हैं और इन्हीं उम्मीदों के साथ सेशन की समाप्ति करते हैं। मिलते हैं अगली क्लास में, कुछ ही देर बाद मिलते हैं। और जो है, जो है और इसके साथ साथ आपका जो है लाइव वार्ता आपका surajyadavjaunpur वाले चैनल पे आज रात 8 बजे या फिर 8:30 बजे होगा, उसमें जो है आपको लगा दिया जाएगा, तो आप लोग वहां से जुड़ जाइएगा। तो मिलते हैं जो है अगली क्लास में, कुछ ही देर बाद अगली क्लास में मिलते हैं। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।